किसी भी रेस्टोन में जाकर अगर हम नॉन वेज में कुछ ग्रेवी ओडर करने की सोचते हैं तो सबसे पहले क्या नाम आता है हमारे दिमाग में? या थो बटत चिकन या कढ़ाई चिकन तो आज मैं आपके लिए लेकर आ गई हुए डिलिशस कढ़ाई चिकन बनाने की रेसेपी जिस में शेर करूंगी डिलिशस कढ़ाई चिकन मसाला भी, I am sure यह रेसेपी आपको बहुत पसंद आएगी बस अगर आपको पसंद आएगी व दो चम्मची यहाँ पर लिया है मैंने सॉफ और ये आधा टेबल स्पून ब्लाक पेपर, साथ में ये चार से पांच साबुत लाल मिर्चे और तीन चार ही लॉंग और हरी इलाईची, सब चीजों को करना है हमको ड्राय रोस्ट, हलका सा जीरा हमारा लाइट ब्राउन सा हो ज तो इस मसाले को अब हम आगे इस्तमाल करेंगे ये हमारा स्पाइस मिक्स तयार हो चुका है अब एक टेबल स्पून तेल को गरम करें जिसमें थोड़े से ये अनियन बल्ब्स हम स्टर फ्राय करेंगे और इसके साथ-साथ ये डाइस कीवी मेरे पास बेल पेपर है इसको भ प्याज है मेरे पास उसको स्टफ राय करके हलका सा सॉफ्ट कर लिए और जैसे ये सॉफ्ट हो जाए इसके अंदर डालें आप टेबल स्पून अध्रक लसन का पेस्ट और इसको मिक्स कर लेते हैं और अब इसमें डालेंगे हम ये तीन टमाटर जो हमने रफली चॉप कर र नमक डाल देते हैं और साथ साथ थोड़ा सा एक चॉथाई कप के करीव इसमें डाल दे पानी और ढखकन ढखके इसको धीमी आज पर पकने देंगे हम 5-6 मिनिट के लिए जब इस तरीके से इसमें उबाल आने लग जाए टमाटर सॉफ नज़र आने लगे गैस का फ्लेम ब इन सब पे अच्छे से ये मसाला कर देंगे कोट ये एक बेसिक सा मारिनेशन है जो हम चिकन को पकाने के लिए इस्तमाल कर रहे है ताकि चिकन जो हमारा ब्लैंड ना लगे कड़ाई चिकन में तो ये इस तरीके से 10 मिनिट के लिए हम साइड पर रख देंगे और उसके तो बस इसको पहले उलट पलट करके तीन चा मिनिट के लिए इस तरीके से कुक कर लें कि जो ये आपको फ्लेशी रेड पार्ट नजर आ रहा है ये थोड़ा सा कुक हो जाए वाइट नजर आने लगे और उसके बाद फिर हम इसको ढखकन ढखके पकाएंगे धीमियाज पे करीब करीब 10-12 मिनिट के लिए बीच में इस तरीके से ढखकन अटाएं और एक बार इसको चलाने के बाद वापे से ढखकन ढख देंगे और तीनचा मिनिट इसको और पकने देंगे हम जब तक ये देख सकते हैं आप प्यास टमाटर और काजू हमारे ठंडे हो चुके हैं इसका हमने इस तरीके से एक प्योरे बना लेना है और ये थोड़ा सा पारे डालके मैंने सारा प्योरे निकाल लिया इस तरीके से तो ये हमारे पास बेसिक ग्रेवी बनाने के लिए मिक्स तयार हो चुका है आप चिकिन देख लेते हैं आप देख सकते हैं इसमें अलरड़ इसमें काफी अमांट में पानी नजर आ रहा है तो इस ग्रेवी को थोड़ा थिक भी करेंगे तो मीडियम फ्लेम करके ढखकन ढखके इसको चार-पाच मिनिट के लिए पकने देंगे देख सकते हैं आप इस तरीके से हमारी जो ग्रेवी है थोड़ी थिक भी हो गई है और ऑईल जो हलका अलोग उने लग गया है जबकि अभी हमने इसमें मसाला जो बेसिक हमने प्रिपेर कर रहा था कड़ाई मसाला वो नहीं डाला है तो अब हम इसमें डालेंगे कड़ाई मसा करके फिर से इसको ढखकन ढखके हम पकाएंगे तो यह ढखकन ढख देते हैं और तीन चा मिनिट के लिए अब हम धीमी आज पर इसको रखेंगे यह देख सकते हैं कड़ाई मसाला डालने के बाद कितना बढ़ी है इसमें रंग आने लग गया है और तेल जो है वो उपर बि जाज यानि के अनियन बल्प्स और हमने बैल पेपर फ्राय करी थी वो डाल देंगे और साथ में डालेंगे दो से तीन टेबल स्पून को किंग क्रीम के आप कम ज्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकौर्डिंग और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे जब आप इसको मिक पेस को करीब करीब पाच्छे मिनिट के लिए हम पका लेंगे इस तरीके से चलाने बीच में और क्या बढ़िया ये नजर आ रही है हमारी कडाही चेकिन की ग्रेवी वापिस से ढखकन ढख देते हैं और धीमी आज पेस को जब तक पकाएंगे जब तक कि कुछ इस तरीके से ये तेल जो है अलग ना होने लग जाए तो अब इसमें हम डालेंगे एक से दो हरी मिर्चे मैं बीच में स्लिट लगा के हरी मिर्चे नहीं डाल रही हूं तकि ज्य कोई मसाला डालने के हमें जरूरत नहीं है क्योंकि हमने कड़ाई मसाला जो डाला है अपने आप में इतनी खुश्बू है कि इसमें गराम मसाला की बिल्कुल कोई जरूरत नहीं है आपको डालने की दीमी आज पे दोटी मिर्ट लास में इसको हम और पकाल लेते हैं और ये तैयार है हमारा delicious कढ़ाई चिकिन restaurant style तो यह आप खुद देख सकते हैं कितनी शांदार इसकी gravy नजर आ रही है और आप देखके इंदादा लगा सकते हैं कि restaurant style से कहीं भी यह कम नहीं लगेगा बल्कि far better than restaurants है यह trust me on this thing and try this recipe 2-3 minute मैं इसको पगा लिया है तेल बिल्कुल अच्छे से separate हो चुका है और यह बिल्कुल तयार है गर्मा गरम शांदार कढ़ाई चिकन जिसको मैंने कर दिया है serve इसे आप खमीरी रोटी के साथ खाएं तो बहुत ही शांदार लगता है किसी भी तरीके के garlic naan कोई भी तरीके का naan हो उसके साथ बहुत amazing combination है पराठे के साथ मालाबारी पराठा या किसी भी तरीके का लच्छा पराठा हो उसके साथ भी बहुत amazing combination है नहीं तो simple रोटी, चावल, बिरियानी किसी भी चीज के साथ serve करें और enjoy करें यह delicious कढ़ाई chicken recipe जो है बिल्कुल restaurant style लेकिन trust me, restaurants में भी यह इस तरीके की नहीं बनती है जिस तरीके से आप इस recipe को try करेंगे तब आप जान पाएंगे कि क्या है इसका taste do try this recipe, अगर पसंद आईए तो इसे दीजेगा like और साथ साथ मेरे इस नए जानल को subscribe ज़रूर से कीजेगा जल्दी मिलती हूए एक और ने recipe के साथ तब तक God bless, bye bye take care and stay safe